नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगा हमारे चैनल मुफ्तियान गुर्जी में आज हम बात करेंगे एक ऐसे पत्ते के बारे में जो डाइबर टीज को कंटूर करता है गुर्दे की पत्थरी को पेसाब के रास्ते निकाल देता है हिचकी की समस्य को तुरंत खत्म कर देता है जले हुए अंग पर लगाने से अराम दिलाता है दातों को साफ करता है जिया दोस्तों आज हम बात करेंगे आम के पत्तों के फायदों के बारे में आम आपको भले ही साल भर न मिलता हो लेकिन इसके पत्ते आपको सालो भर मिलते हैं आम के पत्ते लाल या बैगनी रंगे होते हैं जब ये पत्ते कोमल और नय होते हैं तो गहरे हरे रंग और हलके नीले रंगे होते हैं दोस्तों अगर आपको हिच्की आती है, बहुत ऐसे लोग हैं जिनको खाना खाते ही हिच्की आती है, इसके पत्तों को जलाएं और धुएं में सास लें, हिच्की तुरंथ ठीक हो जाती है, कई बार खाना बनाते वक्त हाथ पेल जल जाते हैं, तो जले हुए अंग पर आम के पत्तो की राख लगाएं तुरंत रहत मिलती है तो दोस्तो इस वीडियो को आप लोग अपने फायदे के लिए पूरा जरूर देखें और जरा ही पसंद आए तो लाइक करें और इसके बाद आता है दोस्तो घुर्दे की पत्थरी जीहां किड्नी एस्टोन आजकल के समय में यह बिमारी बहुत ही तेई से फैल रहा है तो इसके पांच पत्तो को तोड़ कर साम में एक गिलास पानी में भीगो दें और सुबा उस पानी को गरम करें गरम करने के बाद जब पानी ठंडा हो जाए तो पी ले इससे पिसाब के रास्ते पथरी निकल जाती है इसके बाद है दोस्तो डाइबर्टीज डाइबर्टीज आज के समय में पहुत ही तेई से फैलता हुआ बीमारी है लाखों लोग इससे परिसान है तो दोस्तो इसके पत्तों में एंथो काईनोर्टीक्स नामक टैनिन होता है जो मदूमे को कंट्रोल करता है इसके पत्तों को आप अच् पीने से लाह मिलता है डाइबर्टीज कंट्रोल होता है इसके बाद चलिए जानते हैं दातों की समस्या को कैसे खत्म करें दातों की सफाई करनी हो तो इसके पत्तों को छाव में सुखा करके पावडर बना ले और इसके पावडर को ले करके मंजन करें दात साफ हो जाते है साथी इसके दातुन करने से दात मजबूत और दातों से बदवू चली जाती है आप इसके टहनी को तोड़ करके दातुन कर सकते हैं इससे दातों का दर्द भी दूर होता है और दातों से बैक्टरिया भी मर जाते हैं तो दोस्तो आज की जनकारी में हमने आपको बताया आम के पत्तों के फायोदे को भरे में अच्छा लगा हो देश वीडियो को लाइक कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हम आपसे जल्दी जूड़ते हैं किसी और नहीं जनकारी के साथ तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्तो